हम न सोचे हमें क्या मिला है, हम ये सोचे किया क्या है अर्पण। फूल खुशियों के बांटे सभी को, सबका जीवन ही बन जाए मधुबन। आपको पता है मुझे क्यों याद आया गाना? क्योंकि मैं अपने परिवार का इंटरेक्शन देख रही थी आपस में, एक दूसरे को हेल्प करना देख रही थी, कितना रिस्पेक्टफुली आप एक दूसरे से बात कर रहे हैं इसको देख रही थी। And I can not be more proud. मैं आपको नहीं बता सकती कि मुझे कितना अच्छा महसूस हो रहा था कि मेरी कम्युनिटी हर बार अपने आप को एक्सेल कर देती है, अपने आप को you know prove कर देती है that we are Preity Prerna family. Thank you so very much. और ये सारे के सारे जो अपना कॉन्फिडेंस आप मेरे साथ शेयर कर रहे हैं, अपने results, they are just amazing. Not only this, इस बार परिवार से बहुत सारे नए लोग जुड़े हैं जो कि कॉन्फिडेंट हैं मेरे साथ शेयर करने के लिए, मुझे पिक्चर्स भेज रहे हैं लेकिन यहाँ प्लेटफॉर्म पर शेयर नहीं करना चाहते हैं, एंड आई रिस्पेक्ट दैट. लेकिन मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपका कॉन्फिडेंस मेरे शब्दों के माध्यम से हमारे परिवार तक पहुँच रहा है। So thank you so very much. और वो सभी लोग जो अपना कॉन्फिडेंस यहाँ पिक्चर्स की तरह शेयर कर रहे हैं, a huge shout out to all of you, lots and lots and lots of love. देखते ही देखते हम आ चुके हैं day number 4 of our winter skin transformation series 2024 with Preity Prerna में। अगर आपने डे 1 2 3 चेकआउट नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको Playlist का लिंक मिल जाएगा, जहां पर आप सीक्वेंशियली सीरीज को फॉलो कर सकते हैं और एवरी सिंगल डे गजब के रिजल्ट्स अपने लिए पा सकते हैं। जी हाँ, और जब कॉन्फिडेंट फील करें तो वापस आके हमें भी बताइएगा कि आपके लिए मैजिक हो चुका है। स्वागत करती हूँ अपने बहुत सारे प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर्स का जो कि इतने खूबसूरत से रिजल्ट्स मेरे साथ शेयर कर रहे हैं, यहाँ रोज आ रहे हैं, इस सीरीज को सुपर हिट बना रहे हैं। आज हम आ चुके हैं डे नंबर 4 पर, जहां पर हम फोकस करने वाले हैं discoloration of our skin tone. हम फोकस करने वाले हैं आपके स्किन के टेक्सचर को इम्प्रोवाइज करने के लिए। लेकिन मैं हमेशा चाहती हूं कि मेरा परिवार इस बात को समझे कि ये सारी चीज़ें एक एप्लीकेशन से नहीं हो सकती हैं। इसीलिए सीरीज के माध्यम से मैं चाहती हूँ आप अपने आप को एडुकेट करें, समझाएं कि ओके कि, अ, सनस्क्रीन शाम के समय नहीं भी लगाएं तो चल जाता है, सनस्क्रीन घर पर भी है तो भी लगाना चाहिए, अ, रात को अगर ऑयलिंग करी है फेस पर तो नेक्स्ट डे फेस वॉश करना ज़रूरी है। ये छोटी-छोटी बातें अगर आप अपने आप को समझाते रहते हैं, एडुकेट करते रहते हैं, तो यकीन मानिए इस सीरीज़ को मैं सुपर डुपर हिट करार करूंगी, बिकॉज मेरी फैमिली एडुकेट हुई है, समझी है और अपने आगे you know घर परिवार फ्रेंड्स के साथ शेयर करेगी। So it is going to be amazing. तो जैसा कि मैंने आप सभी से कहा कि आज हम आपकी स्किन के discoloration, टेक्सचर को इंप्रूव करने के लिए dark spots, एक्ने मार्क्स, वो सारी चीजें जो आपके इनर ग्लो को बाहर नहीं आने दे रहा है, बाधा बन रहा है, इनको एड्रेस कर रहे हैं। इसीलिए हम कॉरेस्पॉन्डिंग इंग्रेडिएंट्स भी इस्तेमाल करने वाले हैं।
प्लीज़ इंग्रेडिएंट्स के बारे में अगर पढ़ सकें, इसके बारे में थोड़ा सा कॉन्फिडेंस गेन कर सकें और फिर ट्राई करें तो नथिंग लाइक इट. लेकिन क्योंकि सीरीज चल रही है तो अभी थोड़ा सा मुझ पर विश्वास कर लीजिए और डायरेक्टली ट्राई कर लीजिए एंड यू विल सी कि ये आपको रिजल्ट्स दे रहा है। और उसके बाद फिर पढ़िएगा इसके बारे में, ओके? तो step number one for day number four is going to be कि आपको अपने चेहरे को अच्छे से वॉश करना है। It is mandatory, it is ज़रूरी। सुबह उठ के आप अपने चेहरे को तो डेफिनेटली धो ही रहे होंगे, लेकिन जब भी आप रेमेडी स्टार्ट करें प्लीज़ मेक श्योर कि आप बहुत थरली अपनी स्किन को क्लीन कर रहे हैं, क्योंकि जो हम बहुत अच्छे अच्छे इंग्रेडिएंट्स आपकी स्किन को देख रहे हैं, हम नहीं चाहते हैं कि डस्ट भी उसके साथ अंदर जाए, पोल्यूटेंट ऑयल भी उनके साथ अंदर जाए, इसीलिए washing is important. Done. Microfibre towel आपके साथ रहेगा, इसमें मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है। Day 4 पर आ चुके हैं, अब तो मेरा परिवार बहुत स्मार्ट हो चुका है। अच्छे से अपने चेहरे को क्लीन कर लेंगे, पैड ड्राई कर लेंगे, ज़्यादा रगड़िएगा मत। और इसके बाद अब हम एक मास्क प्रिपेयर करने वाले हैं जो कि बहुत पावरफुल है। आप इसको वंस इन अ वाइल वैसे भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपको discoloration की परेशानी रहती है, not only in the winter season, किसी भी सीजन में। इसके लिए एक बोल में आपको लेना है आपका पहला ingredient and that is green tea. जी हाँ, वही जो डिप डिप वाली चाय होती है ना, उसको आप ओपन कर लीजिए और ग्रीन टी सिर्फ आप ले लीजिए, ग्रीन टी लीव्स आप ले लीजिए, ड्राइड ग्रीन टी लीव्स जैसे भी है, सैशे है तो सैशे ओपन कर लीजिए, अलग से है तो अप्रॉक्सीमेटली आधा चम्मच आप यहाँ ले लेंगे। इसमें आपको लेना है second ingredient and that is half tablespoon of liquorice powder, यानी कि मुलेठी पाउडर। देखिए मुलेठी के बारे में मैं बहुत सारे वीडियोस पहले भी बता चुकी हूँ और आपको बहुत बार बता चुकी हूँ कि आपके स्किन के पोर्स के लिए, discoloration के लिए, आपकी स्किन टोन को इवन करने के लिए, टेक्सचर अगर सत्यानाश हो चुका है बाहर जाके सन की वजह से, किसी भी वजह से, उसको रिवाइव कर सकता है। तीसरा इंग्रेडिएंट जो यहाँ पर आपको लेना है वो है half tablespoon of rice flour, यानी कि चावल का आटा। घर पे चावल है उसको पीस लें। देखिए पीस लीजिए लेकिन फिर छान लीजिएगा, क्योंकि हमें बिल्कुल महीन चाहिए, हमें बिल्कुल भी दरदरा पाउडर नहीं चाहिए। और घर पर पीसते हैं तो दरदरा ही पिसता है, तो कोशिश कीजिए कि राइस फ्लावर ही आप यूज़ करें। अच्छे से मिक्स कर लीजिए विद एक्सट्रीमली गर्म पानी। जी हाँ, आपको गर्मा गर्म पानी लेना है और इसको अच्छे से स्टर करते हुए अलग रख देना है जब तक ये बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर पर ना आ जाए। आपको बिल्कुल ऐसा पेस्ट बनाना है कि आप आराम से इसका एप्लीकेशन अपने चेहरे पर कर सकें, तरल बहता हुआ नहीं बनाना है, पेस्ट होना चाहिए, राइट। और जब ये बनकर रेडी हो जाए, आप अपने धुले हुए चेहरे पर इसको अच्छे से अप्लाई कर लेंगे एवरी सिंगल पार्ट। आंखें अवॉइड कर सकते हैं, जब वॉश करते हुए आप आराम से अपनी आंखों पे भी वॉश ऑफ कर सकते हैं, रगड़ना नहीं है, जस्ट क्लीन करना है। डन। अच्छे से पूरे चेहरे पर इसको अप्लाई कर लीजिए, गर्दन पर अप्लाई कर लीजिए and let it be for approximately 10 to 15 minutes. देखिए जो मुलेठी पाउडर है ना, वो आपकी स्किन के लिए you know एक डॉक्टर का काम करता है। राइस फ्लावर वो जो discoloration हो चुकी है उसको अपलिफ्ट करता है, आपका स्किन टोन बेटर ऑफ करता है। जो लोग यूज कर चुके हैं प्लीज ज़रा मैजिक नीचे बताइए फैमिली को, ताकि वो कॉन्फिडेंस पा सकें। अच्छे से इसको लगा लेने के बाद जब आपको लगे कि okay ten to fifteen minutes are over, obviously ठंड लगेगी, इट्स ओके, थोड़ा सा तो स्किन के लिए सहना पड़ेगा ना। और उसके बाद आप इसको प्लेन वाटर से स्प्लैश करके हटा लेंगे। Now at this point of time आपको लगेगा स्किन एकदम वाइट हो गई है, वाह अच्छी लग रही है, दिस दैट. लेकिन इसके बाद क्योंकि राइस फ्लावर था, आपकी स्किन बहुत ड्राई होगी, ऑब्वियस है, है ना। तो इसके बाद आप अच्छे से इसको करने के बाद आपको चाहिए टोनर, नहीं नहीं गुलाब जल नहीं, आपको यूज करना है वही राइस वाटर जो हमने डे वन पर सोक किया था। याद आया? जी हाँ, फाइनली आज उसका इस्तेमाल होने वाला है। ये जो राइस वाटर है ये चार दिन से हमने रखा हुआ है, ये कंप्लीटली फर्मेंट हो चुका है, एसिडिक इन नेचर हो चुका है। माइल्ड एसिडिटी आपकी स्किन के जो जो भी परेशानी है, जो भी परेशानी है उसको एड्रेस करता है। I am telling you, आज मैजिक होने वाला है आपकी स्किन पे, you just have to believe. जो राइस वाटर आपने अलग से स्टोर किया था इसको एक स्प्रे बॉटल में ले लीजिए और अच्छे से अपनी स्किन पर लगा लीजिए। और आज आपको यही rice water throughout the day multiple times लगाना है। सनस्क्रीन के ऊपर ही लगा लीजिए, नॉर्मली चलते फिरते you know जैसे आप कंफर्टेबल हैं, कॉटन की मदद से लगाना चाहते हैं वैसे लगा सकते हैं, लेकिन रगड़ेगा तो I would say spray is better. तो बहुत ही अच्छे प्रकार से इस राइस टोनर को आपको अपने पूरे चेहरे पर, पूरी गर्दन पर अच्छे से लगाना है और नेचुरली एब्जॉर्ब होने देना है। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप स्टेप्स को you know थोड़ा थोड़ा गैप दें। अब हम लोग क्या करते हैं, फटाफट फटाफट टोनर लगाया, इसके ऊपर मॉइस्चराइजर लगाया, चलती है। ऐसा नहीं करना है। Give that space to your skin ताकि वो सेटल हो सके। एटलीस्ट सीरीज में तो कीजिए, आगे पीछे तो फिर यू इट्स योर चॉइस जैसे आप करना चाहें। तो अच्छे से अपनी स्किन पर लगा लेने के बाद जब ये एब्जॉर्ब हो जाए, इसके बाद अब आपको मॉइस्चराइज करना है। Now moisturization over here is very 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 important, क्योंकि राइस डिहाइड्रेटिंग है, राइस फ्लावर हमने यूज किया था वो डिहाइड्रेटिंग था, तो टोनर अपना काम करेगा, हम उसे स्पेस देंगे और उसके बाद जब मॉइस्चराइजर लगाएंगे तो जेनरसली लगाएंगे, कंजूसी नहीं करेंगे, एक थिक कोट करके छोड़ देंगे और जब वो एब्जॉर्ब हो जाए तो एक लास्ट जेंटल मसाज करके उसको अपनी स्किन पर एब्जॉर्ब कर देंगे। इसके बाद the last step is obviously going to be sunscreen का एप्लीकेशन, उसे हम मिस नहीं कर सकते हैं। दो राइस में सनस्क्रीन वाली प्रॉपर्टीज होती हैं, लेकिन फिर भी सनस्क्रीन का एप्लीकेशन तो डेफिनेटली होगा। इसके बाद you are good to go for the rest of the day.
अब शाम के समय जो मास्क आपने प्रिपेयर किया था वो आपको दोबारा लगाना है। तो इन शॉर्ट जो पूरी प्रक्रिया आपने सुबह की थी वही शाम को होगी, माइनस सनस्क्रीन। सनस्क्रीन को आप स्किप कर सकते हैं शाम के समय और उसके बाद you will be done with day number 4। Also रात को सोते समय अगर आपको castor oil plus rosehip oil से ऑलरेडी प्यार हो चुका है तो मैं कौन होती हूँ आपको स्टॉप करने वाली, आप इसको डेफिनेटली यूज़ कर सकते हैं क्योंकि दिस इज एडिक्टिव। लिटरली आपकी स्किन इतनी अच्छी हो जाएगी ना, आपको मैं नहीं समझा सकती, मतलब it is that that powerful. तो रात को आप castor oil plus rosehip oil या castor oil alone, rosehip oil alone या जो कुछ भी आपके पास है उस, अ, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन में आप इसको लगा सकते हैं अपने पूरे चेहरे पर, पूरी गर्दन पर, आंखों पर, लिप्स पर, एवरी सिंगल वेयर। एंड इसके बाद आपका डे नंबर 4 पूरा होता है। जी हाँ, ये जो पूरी प्रक्रिया आपने करी है डे 4 की, ये आपको थोड़ा सा कंटेम्पलेट करने पर मजबूर कर देगी कि किया क्या हमने, तो बस 2 स्टेप्स किए थे और इतनी अच्छी हो गई स्किन। जी इससे भी अच्छी हो जाएगी। You just have to be thoughtful. ये जितनी भी एप्लीकेशंस हम पूरी की पूरी सीरीज में कर रहे हैं ये सीक्वेंशियली हो रही है, इसीलिए better off, better off, better off results मिल रहे हैं। लेकिन जब आप मान लीजिए सिर्फ discoloration को एड्रेस करने के लिए सिर्फ इसी रेमेडी को फॉलो कर रहे हैं तो आपको हफ्ते में 2 से 3 बार इसे फॉलो करना होगा and you will see visible changes happening in your skin. आपका जो discoloration है वो एड्रेस होगा, स्किन इवन टोन हो जाएगी, जो टेक्सचर है स्किन का वो बेटर ऑफ होने लग जाएगा, dark spots, एक्ने मार्क्स हटने लगेंगे, जो एक्सेस ऑयल सिक्रीशन है वो एड्रेस होने लगेगा। मतलब कि अब क्या चाहते हो एक रेमेडी से आप, इतनी सारी चीजें आपको ऑलरेडी मिल रही हैं। आपकी skin the best version of itself बन जाएगी एंड स्किन टोन इंप्रोवाइज होगा, इसका मैं आपको गारंटीड बता सकती हूँ। फर्मेंटेड राइस का टोनर यूज कर रहे हैं आप, समझ रहे हैं, इट इज वेरी पावरफुल। आप इस टोनर को, क्योंकि ऑब्वियसली एक पूरे दिन में आप यूज नहीं कर पाएंगे, आप इसको आगे भी यूज कर सकते हैं as and when you are comfortable. Fermented है, फ्रिज में रखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, बाहर रखेंगे तो और भी फर्मेंट होता रहेगा। The smell is going to be very very strong and शायद पसंद ना आए। तो आप इसमें, अ, ऑरेंज पील पाउडर या फिर संतरे के छिलके आजकल मिल रहे हैं वो भी डाल सकते हैं ताकि वो स्मेल आपको ना आए एंड आप आराम से एंजॉय कर सकते हैं अपनी बहुत ही गजब की स्किन जो कि राइस फर्मेंटेड राइस टोनर से हो जाएगी। So my wonderful people, I really hope आपको डे नंबर 4 समझ में आया है, आपने, अ, समझा है कि अगर discoloration मुझे या मेरी फैमिली में किसी को होती है तो कैसे हम इसको हैंडल कर सकते हैं, टैकल कर सकते हैं डी आई वाईज के थ्रू और बेस्ट ऑफ रिजल्ट्स अपने लिए पा सकते हैं without any side effects. Yes no? तो बस यही कोशिश है सीरीज के माध्यम से कि मेरा परिवार अपने आप को, अ, सक्षम बना सके कि अगर कोई परेशानी आए तो हम उसे हैंडल कर लेंगे, पैनिक नहीं करेंगे and will have amazing results for ourselves. तो बस गाते गुनगुनाते जो जो एप्लीकेशंस आप कर रहे हैं मुझे भेजते रहिए। I am loving watching all of you. Thank you so very much. I will see you tomorrow for the finale, day number 5 of our series. And yes, I am missing all of you already. So जल्दी से अपना एप्लीकेशन करके मुझे भेज दीजिए, मैं एडिटिंग करने जा रही हूँ। Lots of love.
You know what, I love series. ना रेडी होना है ना कुछ, सिर्फ एक्सेसरीज पहनी अपनी सारी की सारी और सीधा कैमरे के आगे कूद गए। I just love it. काश सीरीज हमेशा चलती रहे ना। नॉट पॉसिबल, ओके, बहुत मेहनत लगती है।